और रात का टाइम हो चुका है, दस बज रहे हैं, सब लोग सो चुके हैं गर में और एनौ ने बहुत ही महनत करके, कड़ी महनत के साथ कुछ बनाया है जिसके भी फोटो कीछी जा रही थी, इसका तेस्ट बहुत अच्छा रहा है, ये है आलू की सुलू की सब्जी और बहुत महनत करके बनाई है, अब थोड़ा सा इंतिजार ने कर सकते, कीदे इसको अठाएंगे, और सीधा खाने जाएंगे, बहुत ही अच्छा टेज्ट लगता है, इसको बहुत ही छी स्मेल आ रही है, ये हमारा की क्वांटिटी बहुत कम है, तो स्मेल ने ले लिए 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 और अच्छा लग रहा है, और अलू मिलना है, अगर अलू और कड़ी मिला कि खाए जाए तो अगर खाले किसा उन्धा जाए जाए तो, को अ ऐंच सोना को है, कड़ी में अलू ने मथा लूं और रोटी और चावल भी है और चावल भी है जावल मत खाना है तरदी में रात में नहीं का पुछी चावल पानी भी खतम अधी होता है जब रात को दस वजे हैं यानि की मक्षन पर हां पर आपको देशी घी भी ले सकते हो देशी घीन का में तरी चीच जो वेलो नहीं है तरी देशी मक्षन पर पूर पूर लग है घर में मनावती को लिखा प्रेस एंड में नुवा मूर नफिंग मूर नफिंग मूर सांची नू मिलावटी यो दिनली वाला सक्ता वलाता है जो दस रुपे में एक किलो आजा देशी आयाता है दिनली में भाई कम से कम परांठे खा न दिनली में तो आदा किलो दो भाई दे देते हैं परांठा बीस का एक मिलता है लेकिन उसमें डाल देते हैं कम से कम पचास रुपे का मक्षन डाल देते हैं को पता नहीं है इसमें अभी कुछ है क्या खाने लाएक मीठा है कुछ मोभी खा सकते हैं आरे यह बन तो कर दो कर दो